गाइस कैसे हो आप लोग? हम फिर वापस आ गए हैं आपके सामने एक नए वीडियो के साथ। अगर आप वीडियो का मेन हिस्सा देखना चाहते हैं तो वीडियो सीधा एक मिनट स्किप करके स्टार्ट कर सकते हैं और सीधे वीडियो के मेन भाग पर पहुंच सकते हैं। दोस्तों, Pakistan media ने इस वीडियो में क्लेम किया है जूनागढ़ को और हैदराबाद को। हैदराबाद आप समझ गए होंगे, तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद को। पाकिस्तानी लोग 70 साल से कश्मीर को क्लेम कर रहे थे, अब ये लोग क्लेम कर रहे हैं जूनागढ़ को और इन्होंने जूनागढ़ को अपने मैप में भी, जो नया मैप अभी पाकिस्तान ने जारी किया है उसमें दिखाया है। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है? आप पहले वीडियो देखिए, फिर वीडियो के बारे में लास्ट में कुछ डिस्कस करते हैं। धन्यवाद दोस्तों, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने सुझाव।
पर इंतहाई सीक्रेट के तौर पर कारगिल इंडिया को दे दिया। 1972 तक कारगिल पाकिस्तान का हिस्सा था, किसी ने नहीं पूछा जी कारगिल इंडिया के हवाले कर दिया। वादी लीपा की इंतहाई अहम चौकियाँ इंडिया के हवाले कर दी, जो उसने कहा इंदिरा गांधी ने बाहर आके निकला कि जो हमने बहुत बड़ी कामयाबी हासिल की है, बहुत बड़ी, पर लोगों का बेवकूफ़ बनाना तो हमारे लीडरों का दाएं हाथ का खेल है, वो जनाब उन्होंने वो कर दिया। इसके साथ साथ आइन बना, इसके बाद सब कुछ हो गया। फिर बलोचिस्तान में मामला आपने सही फरमाया, बलोचिस्तान के जब हमारी कमज़ोरी चलती चली गई तो बलोचिस्तान पर भी मुदाखलत शुरू हुई। इसी तरह हमारे पख्तूनिस्तान के नारे भी लगते चले गए पाकिस्तान के बारे में।
जी।
अब यह है कि जूनागढ़ पाकिस्तान अपने मौक़िफ़ से हट गया शिमला एग्रीमेंट के बाद, बिल्कुल ज़हर है इन्हें यहाँ तक है, मैं ख़ुद मिनिस्ट्री इंफॉर्मेशन में था, मैं आपको बताता हूँ, बाकायदा इंस्ट्रक्शन थी कि आपने कश्मीर के बारे में कोई जिक्र नहीं करना।
अच्छा।
बाकायदा कोई ये ये हाँ, भुट्टो साहब के ज़माने की बात ही हुक्म था, बाकायदा आर्डर जारी किए गए थे कि कोई कश्मीर के बारे में बात नहीं होगी।
और ये ये कौन सा टेन्योर था सर? कब से कब?
चौधरी गुलाम अब्बास ये सब मामला जो थे वो दाएं बाएं कर दिए गए। और आप हैरान होंगे कि
सर ये बहुत संगीन बात है कि अगर मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन में आप थे और आप कह रहे हैं कि उस वक्त के वज़ीर आज़म की तरफ से ये इंस्ट्रक्शन थी कि कश्मीर पर कोई बात नहीं हो,
बहुत, बस सिर्फ एक वज़ीर ख़ारजा बात करेगा और कोई बात नहीं करेंगे। एक बात हुई। और दूसरी बात ज़ियाउल हक साहब ने की। ज़ियाउल हक के दौर में ये हुआ कि जनाब जो बड़े बड़े जो ड्रामे इंडिया के ख़िलाफ़ हमारे उस ज़माने के जो राइटर थे मुहिब्ब वतन, वो ड्रामे लिखते थे, अफसाने लिखते थे, वो वो सब बंद कर दिए गए कि वो कोई किसी बारे में भी इंडिया के ख़िलाफ़ कोई बात नहीं की जाएगी। तो 1980 में हुआ ये मामला। उन्नीस सौ ये बस ये उनके इनके
तो सर इसकी क्या वजूहात क्या थी? ये वही वही शिमला एग्रीमेंट और जो जो एक अंडरस्टैंडिंग बना।
बस अक़वाम मुत्तहिदा तो फिर दरमियान में नहीं आती, लेकिन ख़ुद ही अपने अंदर से इन्होंने एक पीस का नाम निहाद नारा कि हम बड़े पुरअमन। अब सबसे बड़ा नुकसान आपको पहुँचाया नवाज शरीफ साहब ने।
हम्म।
उन्होंने बिल्कुल ही रही सही कसर निकाल दी कि जनाब ये तो छोटी सी पतली सी बॉर्डर है, इसमें इधर आए बाएं जाएं दाएं जाएं, है कि वो भी वो भी आलू पालक खाते हैं, हम भी आलू पालक खाते हैं। उन्हें सारी नज़रियाती असास ही ख़त्म कर दी।
नहीं सर, ये इसके पीछे क्या मुहर्रिकात, ये कारोबारी हो सकती हैं, ये अमन की एक ख्वाहिश हो सकती है, ये एजेंडे पे किसी के होना है? हम आज भी बात करते हैं कि वो जी हिंदुस्तान की बातें बोल रहे हैं, पाकिस्तान फ़ौज को डैमेज कर रहे हैं। इसके पीछे मंतक क्या है? लॉजिक क्या आप अपने वसी तजर्बे की बुनियाद
बस इनके एक तो इनके अंदर जो है एक तो ठीक है हमें बैनुल अक़वामी तौर पर भी इस पर दबाव होता है बड़ी ताकतों का कि भाई आपको बस जो कुछ हो गया आप अपने खामोशी से अपना काम चलाते रहे वो भी दबाव भी है इनके ऊपर। फिर इसके बाद उनके अंदर भी विल पावर भी ख़त्म हो गई। जज्बा होता है ना एक, एक उठाने के अवाम को उठाने का जज्बा भी ख़त्म हो गया। आप 65 की जंग के बाद अवाम का जज्बा ख़त्म हुआ। और इसके बाद सबसे बड़ी अहम बात ये देखें कि जब ये ईस्ट पाकिस्तान का अफसाना होगा तो आपको ये वेस्ट पाकिस्तान को जो बाकायदा इसकी सालमियत ख़तरे में पड़ी तो उसको अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म होता है ना, वो तो जिसको चाहे ताकत दे दे तो आपको मानना पड़ेगा कि प्रेसिडेंट निक्सन ने आपको वेस्ट पाकिस्तान बचाया। वरना इंडिया ने तो पाक इंदिरा गांधी ने तो पाकिस्तान पर हमला करने के लिए फ़ौजों की पेशकदमी में हुक्म जारी कर दिया था। पाकिस्तान टूट फूट चुका था, एयरफोर्स ख़त्म, बहरी फोर्स ख़त्म, हमारी अफवाज का डीमोरलाइज, याह्या खान वैसे गायब हो गया। वो सारे मामलात में देखते हुए देखा गया तो फिर प्रेसिडेंट निक्सन ने जो है उसको थ्रेट दी इंडिया को और रशियन हुकूमत को कि अगर आपने वेस्ट पाकिस्तान पर अटैक किया तो मैं नेटो फोर्स के ज़रिए इंडिया पर हमला करूँगा। तो इस पर वो जो है वो इस वो अपना अपना वेस्ट पाकिस्तान बचा, वरना वेस्ट पाकिस्तान ख़तरे में पड़ चुका था सेवन सोलह दिसंबर के बाद। और ये इंदिरा गांधी ने कहा था कि ये ख़त्म ही करो सारे मामला क्या हो रहा है।
बिल्कुल, मैं ज़रा डॉक्टर साहब की जानिब बढ़ूंगा। डॉक्टर साहब, एक रियलिटी, ये तो बड़ी रियलिटीज़ जो दिलशाद साहब ने बताई ये हैं, these are the bitter realities मैं इनको कहूँगा। अब अच्छी बात यह है कि now we are on the right track, दोबारा से एक जज्बा, वलवला, एक अज़्म, एक हौसला, ये तमाम तर चीज़ें हैं। आज हम बात कर रहे हैं जूनागढ़ की, और भी जगहों से बात हो रही होगी, और अब पाकिस्तान रिक्लेम कर रहा है वो तमाम तर चीज़ें जो उसका हक बनता है, और इस बात की बड़ी तकलीफ़ भी है हमारे पड़ोसी मुल्क को। नॉट टू फॉरगेट सर, हमारे अंदर तो अभी चंद अनासर हैं जो कहीं बलूचिस्तान या पख्तूनिस्तान या कोई ऐसे पैसे लेके जो मुहिब वतन नहीं होते और चंद नारे बुलंद कर देते हैं। पड़ोसी मुल्क की बात करें, हमारा दुश्मन मुल्क है, वहाँ पर कितनी ज़्यादा अलहदगी की तहरीकें मुसलसल चल रही हैं, कितने लोग तंग हैं, क्या ज़्यादतियाँ हैं, क्या वजह है कि वो सत्तर साल में इंटैक्ट है और कुछ रियासतें अलहदा नहीं हुई, टूटी नहीं, और उसका इंटैक्ट इतनी बड़ी मुल्क होने के बावजूद इंटैक्ट रहने की क्या वजूहात हैं?
जी, बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। मैं गुजारिश ये करूं कि एक तो मैं आपको बताऊं कि एक जो एलिमेंट बड़ा इंपॉर्टेंट रहा है कि वो गवर्नेंस का एलिमेंट हमेशा याद रखें कि जब आप फैक्टर बैलेंस करते हैं, मुझे याद है कि 2006 में जब मनमोहन सिंह थे वज़ीर आज़म हिंदुस्तान के, तो एक सर्वे जारी हुआ था कि हिंदुस्तान की जो तकरीबन बारह तेरह रियासतें जो हैं, जो शिमाल की रियासतें हैं और शिमाल मशरक़ की रियासतें हैं, जिसको नॉर्थ और नॉर्थ ईस्ट की स्टेट्स कहा जाता है, तो वो उसमें बड़ी तादाद में नक्सलाइट की हुकूमत है। और वो वो लोग ये करते हैं कि वहाँ पे।
हुकूमत की रिट नहीं चलती बल्कि वो नक्सलाइट की रिट चलती है। लेकिन आज जब मैं देखता हूँ उन्हीं रियासतों का जब सर्वे होता है तो वो नक्सलाइट की हुकूमत ख़त्म हो चुकी है और सेंट्रल गवर्नमेंट की जो रिट है वो काफ़ी हद तक बहाल हो चुकी है। अब इसमें मैं आपको बताऊँ कि याद रखें कि मुल्क के अंदर जो लोग होते हैं तो वो उसी मुल्क की पैदावार होते हैं, यकीनन बटरे होते हैं। जैसे आपने इशारा किया कि हमारे यहाँ भी जो स्ट्रगल या अंदर से जो कुछ प्रॉब्लम्स होती रही, ख्वाह वो बलूचिस्तान में हुई जो आज भी हो रही है, पहले एक पख्तूनिस्तान का नारा लगा वो भी है, सिंध में भी कुछ प्रॉब्लम्स आए, तो उन पे वक्तन फ़वक्तन जो प्रॉब्लम्स या डेवलपमेंट्स हुई तो काबू कर लिया गया। हिंदुस्तान ने ये किया कि उन लोगों को उनकी जो रूट्स हैं उनको अटैक किया, उनकी रूट्स डिग आउट की और फिर उनको मेन धारे में लाए। याद रखें कि बलूचिस्तान का अवाम हो, बलूचिस्तान में आज जितने भी लोग हैं या फिर बेशुमार आपको जैसे लोग नज़र आते हैं, इस वक्त भी हमारे खैबर पख्तूनख्वा में कुछ इस तरह की तहरीकें हैं। इन सारों के लिए ज़रूरी हमें ये है कि ये सारे पाकिस्तानी हैं और इन पाकिस्तानियों को हम गले लगाएं, इनको हम दीवार तक ना लगाएं।
तो दोस्तों आपने वीडियो देखा, वीडियो देखकर डेफिनेटली आपको हंसी आई होगी। पाकिस्तानी लोग कश्मीर के तो सपने देखते ही थे, अब जूनागढ़ के भी सपने देखने लगे हैं। हालांकि पाकिस्तान कश्मीर के सपने देखते देखते सत्तर साल सर्वाइव कर गया है, अब पता नहीं जूनागढ़ के सपने देखते देखते कितने दिन और सर्वाइव करेंगे। क्योंकि आपके जीवन में कुछ एम रहना चाहिए, आपको ज़िंदा रहने के लिए आपको कुछ रहना चाहिए आपके मन में, तो आप उसके लिए जीते रहेंगे, देखते रहेंगे दिन रात की एक दिन ये होगा अपना, ये होगा अपना, ये होगा अपना। इसी तरह से कश्मीर को देखते देखते पाकिस्तानी सत्तर साल सत्तर साल से तो सर्वाइव कर रहे हैं। अब जूनागढ़ एक नया, उन्होंने एक नया हिस्सा अपने मैप में जोड़ा है। जैसा कि आपको पता होगा, इमरान खान ने कुछ दिन पहले एक मैप जारी किया था जिसमें कश्मीर को अब कश्मीर के साथ साथ जूनागढ़ को भी उन्होंने अपना हिस्सा दिखाया था और पाकिस्तानी हैदराबाद को भी क्लेम करते हैं। आपको पता होगा उन्नीस सौ सैंतालीस में जब इंडिया और पाकिस्तान, मतलब पाकिस्तान बन रहा था, इंडिया तो ऑब्वियसली पहले से था, तो उस बज उस समय आपको याद होगा तीन रियासतों का मामला अटक गया था। एक्चुअली वो चार रियासतों का मामला अटका था। त्रावणकोर त्रावणकोर एक केरल की रियासत थी और जूनागढ़ गुजरात की रियासत, पता है आपको, कश्मीर और हैदराबाद। तो आपको पता है मामला सबका सॉल्व हो चुका था, सॉल्व हो चुका था, आपको याद होगा अच्छे से अगर आपने हिस्ट्री में पढ़ा हो। बट कश्मीर में जो प्रॉब्लम है वो भी आपको सब कुछ पता है, इतना मीडिया में आए तो उस बारे में कुछ बात करने की ज़रूरत नहीं। अगर पंडित जी कुछ गलतियां ना करते तो शायद कश्मीर की प्रॉब्लम अभी तक ये होती ही ना, और अगर फौज भेज देते तो शायद सारा कश्मीर भारत का होता और ये सब प्रॉब्लम होती ही ना। भारत की बॉर्डर अफ़गानिस्तान के साथ होती और भारत को सेंट्रल एशिया तक का रास्ता भी मिलता और साथ साथ बहुत सारे फ़ायदे होते। तो दोस्तों अब पाकिस्तान इस तरीके की बातें कर रहा है इकबाल डे पर, ये और वो फालतू की बातें कर रहा है, तो अच्छी बात है, आपके लिए कुछ लाफ्टर के लिए आना चाहिए। इस तरीके की पाकिस्तानी बातें करें, आपके लिए वीडियो बने, आप एंजॉय करें और हमें बताएं ज़रूर कि जूनागढ़ के बारे में आप क्या जानते हैं। प्लीज़ कमेंट में ज़रूर शेयर करें। और जूनागढ़ का एक नवाब है, जो यहाँ से शायद भागा था, आपने पढ़ा होगा, उनके मतलब बेटे होंगे, तो वो अक्सर मीडिया में आकर पगड़ी पगड़ी लगाकर बातें करता है कि भैया मैं यूएन जा रहा हूँ, ये जूनागढ़ मेरा है, ये और वो जूनागढ़ पैलेस का मुझे ये चाहिए वो चाहिए, आपने देखा होगा। हालांकि जूनागढ़ के दीवान जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो के पिताजी, उन्होंने उस समय साफ साइन करके किया था, साइन कर दिया था कि भैया ये जूनागढ़ होगा हिस्सा किसका, भारत का। और उसके बाद वो वहाँ पर चले गए थे। उसके बाद उनके बेटे प्राइम मिनिस्टर बने, उनकी बेटी भी पोती शायद प्राइम मिनिस्टर बनी। दोस्तों यहाँ पर वीडियो का होता है अंत। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें।